हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ Shaheen Syed. आई होप आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाएंगे hummus और उसके साथ बनाएंगे falafel. middleeast की एक बहुत ही फेमस रेसिपी है, खाने में सुपर टेस्टी लगती है, ज़रूर ट्राई करिएगा। और रेसिपी अच्छी लगी ना तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए बनाते हैं falafel और साथ में बनाएंगे hummus. यहाँ पर मैंने एक कप भर कर बिल्कुल छोले लिए थे, एक सवा कप, और इसको रात भर पानी में अपने भिगो देना है। बहुत अच्छे से ये भीग चुका है। इसमें से मैंने आधा कप भरकर बाजू में निकाल लिया है क्योंकि इसको मैं ऐड करूँगी प्रेशर कुकर में। इसका हम बनाने वाले हैं hummus. सबसे पहले हम इसको कुक कर लेंगे। तो इसमें एक कप मैंने ऐड किया है पानी और कवर करके एक विसल हाई फ्लेम पे लगाया था और सिमर पे पाँच मिनट छोड़ दिया था। यहाँ पर ग्राइंडिंग जार में मैंने बाकी बचे हुए छोलों को ऐड कर लिया है। पानी पूरा ड्रेन करके आपने ऐड करना है, ज़्यादा पानी नहीं होना चाहिए इसमें। आठ से दस कलियाँ ऐड कर देंगे लहसुन की, एक से दो हरी मिर्चें ऐड कर देंगे। जितना आप तेज़ खाते हैं ना उस हिसाब से आपने कम ज़्यादा ऐड कर लेनी है। थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर लेंगे, ज़्यादा ऐड करने से इसका कलर ग्रीन हो जाता है। तो कुछ काड़ियाँ ही मैंने ऐड करी हैं। आधा छोटा चम्मच हम ऐड कर देंगे नमक टेस्ट के हिसाब से। आधा छोटा चम्मच मैंने ऐड किया था भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, आधा चम्मच ऐड किया है मिर्च का पाउडर और पाव चम्मच से थोड़ा सा कम मैंने ऐड किया था सोडा। इसको आपने मोटा मोटा दरदरा ग्राइंड कर लेना है कुछ इस तरह से। आप चाहें तो एक टेबलस्पून पानी ऐड करके थोड़ा सा और ग्राइंड कर सकते हैं, बट मैंने इसको ऐसे ही निकाल लिया था बोल में। तो आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर थोड़ा सा कोर्स सा ही है, दरदरा। अब आप हाथों को थोड़ा सा आपने गीला कर लेना है और इस तरह से छोटे छोटे बॉल आपने बाइंड कर लेने हैं। अगर बाइंडिंग में दिक्कत आ रही है तो थोड़ा सा आप एक चम्मच बेसन ऐड कर सकते हैं, बट मैं सजेस्ट करूँगी आपने इसको ऐसे ही बना लेना है। अगर आपने दरदरा ग्राइंड किया है और ठीक से ग्राइंड हो गया है वो और बहुत ज़्यादा उसमें पानी नहीं है तो इसके बॉल्स बनाने में दिक्कत नहीं आएगी, वरना आप इसके फ्लैट वड़े भी शेप कर सकते हैं। तो छोटे बड़े जिस भी साइज़ के आप बनाना चाहें उस साइज़ के आपने इस पर बना के इसको तैयार कर लेने हैं। आप चाहें तो आप इन बॉल्स को फ्रीज़ भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इतने सारे बना के तैयार कर लिए हैं। फ्लेम मैंने यहाँ पे पहले हाई रखा था, एक मैंने ऐड करके चेक कर लिया है। आपने चेक करना है कि बॉल्स जो है वो अंदर जाके फटे नहीं। फ्लेम फिर आपने मीडियम कर लेना है और एक एक करके सारे ऐड कर लें। तो अभी मैंने इसमें पहले थोड़े ही ऐड किए थे, इसको थोड़ा मैंने इस तरह से कढ़ाई से मूव करके कुक किया था और फिर बाकी बचा हुआ मैंने यहाँ पे ऐड किया है। जब आप बॉल्स ऐड करें तो इमीडिएटली स्पून नहीं ऐड करना है, उसको पहले आपने थोड़ा फॉर्म होने देना है, थोड़ा सा कलर चेंज होने लगे फिर आपने धीरे से उसमें चम्मच ऐड करके उसको इस तरह से अलट पलट लेना है। इसको हाई फ्लेम पे बाद में मैंने फ्राई किया था लास्ट में ताकि इसको कलर अच्छा डार्क आ जाए। अंदर भारी अच्छे से कुक हो गया है, आप देख सकते हैं बॉल्स जो है ये फूल कर साइज़ में भी डबल हो गया है। तैयार है falafel, साइड में रख देंगे। यहाँ पे छोले भी मैंने अच्छे से कुक कर लिए हैं, ये देखिए। तो इसका पानी हमने पूरा ड्रेन कर लेना है और छोलों को हमने साइड में निकाल लेना है। तो ग्राइंडिंग जार लिया है मैंने। सबसे पहले इसमें एक से डेढ़ चम्मच भरकर आपने तिल ऐड करना है। तिल को पहले आप थोड़ा सा ग्राइंड कर लें, जब ये इस तरह से पाउडर हो जाए ना फिर हम इसमें ऐड कर देंगे ये छोले जो हमने बॉईल किए थे।
फिर इसमें ऐड करेंगे तीन से चार कलियाँ लहसुन की, साथ में ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर ऐड किया है और थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर। नींबू का रस निचोड़ के ऐड कर ले एक छोटा टेबल स्पून। और ये है olive oil. यहाँ पर हम मोस्टली olive oil ऐड करके ही इसको ग्राइंड करेंगे। ये देखिए इसका टेक्सचर दरदरा सा हो गया था, तो ये चनों का जो पानी बच गया था ना उबालने के बाद, वो मैंने ऐड करके फिर उसको स्मूथ ग्राइंड किया है। आप चाहें तो पानी टोटली अवॉइड कर सकते हैं और सिर्फ olive oil से भी इसको स्मूथ ग्राइंड किया जा सकता है। तो आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना स्मूथ है और लहसुन की वजह से जो इसका फ्लेवर है ये अमेजिंग आता है। आप इसको स्टोर भी कर सकते हैं हफ्ता दस दिन फ्रिज में, बिल्कुल इसको कुछ नहीं होगा। तो तैयार हो गया है ये। तो हमारा falafel भी तैयार है और साथ में ये hummus भी तैयार है। तो मैं इसको अभी सर्व कर लूँगी। hummus को आप एज अ dip किसी भी पकोड़े के साथ सर्व कर सकते हैं। ये ऐसे ही खाने में बहुत टेस्टी लगती है। थोड़ा सा मैंने olive oil ऊपर से ड्रिजल कर लिया है और थोड़ा सा गार्निश कर लिया है धनिया पत्ता के साथ। तो ये एक बहुत ही टेस्टी स्नैक है, middle eastern snack. आप ज़रूर ट्राई करिएगा। I am sure ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आने वाली है। तो आज के लिए इतना काफ़ी है, फिर मिलूंगी एक और नई और ताज़ा रेसिपी के साथ। तब तक इजाज़त चाहती हूँ। Thank you so much for watching my video. Take good care. Bye.